तंबाकू कितनी खतरनाक और जानलेवा है ये हमें भी बहुत अच्छे से मालूम है लोगों को ये पता होने के बात भी इस पर कोई ध्यान नहीं देता सिगरेट और तंबाकू के पैकट के पीछे साफ साफ शब्दों में लिखा होता है कि तंबाकु जानलेवा है लेकिन फिर भी लोग इसको नजरिन्दास करते हैं तंबाकु ना सर्फ व्यक्ति के स्वास को खराब करता है बलकि उसके दिमाग को भी बुरी तरह से प्रभावित करता है तंबाकू से लाखों लोग कई गंबीर बिमारियों का शिकार हो जाते हैं लोगों को तंबाकू के प्रती जागरुप कराने के लिए पूरी दुनिया में आज काई अभियान चलाये जा रहे हैं जानलेवत तंबाकू से पुरुशों से ज़्यादा महिलाएं प्रभावित हैं अमेरिका में हुई एक रिसर्च की माने तो तंबाकू की वज़य से जायतर फेफडों में कैंसर की बिमारी जो कुछ समय पहले तक आदमियों में देखी जा रही थी वो अब और्टो में देखी जा रही है ये रिसर्च अमेरिकन कैंसर सुसाइटी और राश्रे कैंसर संस्थान द्वारा की गई थी तंबाकू में कैंसर पैदा करने वाले तत्व जिन में निकोटीन, केडियम और कार्बो मोनोकसाइट स्वास्ते के लिए बेहधानी का रखें धुम्रपान से होने वाली कुछ बिमारीों के लक्षण सास लेने में दिक्कत होना, भूक ना लगना, नींद पूरी ना होना, ठकान और तनाव महसूस करना, गले की समस्याओं का होना या फिर गले से खून आना और लंबे समय तक खासी रहना धुम्रपान से बचने के लिए कुछ उपाए धुम्रपान से बचने के लिए सबसे पहले आपको अपनी विल पावर को मजबूत करना होगा, आप नशा मुक्ति केंद्र जाकर भी अपना इलाज करवा सकते हैं धुम्रपान से दूर रहने के लिए च्विंगम, स्प्रे, इंहेलर जैसी चीजों का यूज किया जा सकता है समय रहते सही डॉक्टर के पास जाकर अच्छे से इलाज करवाए